हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल एकेडमिक स्टडी पर। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे जीके के सबसे इम्पोर्टेंट ट्वेंटी सवाल। अगर आपने इन ट्वेंटी सवाल में से पंद्रह का सही जवाब दे दिया तो आपकी तैयारी में दम है। आओ देखते हैं किस में कितना दम है। आपको हर सवाल में तीन से चार सेकंड दूंगा। चलते हैं आगे। जो भी बच्चा नया है, अगर आपको गणित और रीजनिंग की ट्रिक चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। आज का पहला सवाल आपके सामने है। सभी बच्चे कमेंट करेंगे और आपको पूरी वीडियो में तीन से चार सेकंड दूंगा सभी सवाल में। पहला सवाल, पौधों में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? पौधों में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? कोशिका, त्वचा, जाइलम, फाइलम। सभी बच्चे यहाँ पर फटाफट कमेंट करेंगे, मैं आपको तीन से चार सेकंड दे रहा हूं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जाइलम इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते अगले सवाल पर। सवाल नंबर दो, सौर मंडल की खोज किसने की? सौर मंडल की खोज किसने की यह आपको बताना है। आर्यभट्ट ने, न्यूटन ने, कोपरनिकस ने, केपलर ने। सभी बच्चे यहां पर फटाफट कमेंट करेंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कोपरनिकस। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर चला जाएगा। ये जो भी टेस्ट है ये सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थ्री, एक वृक्ष की आयु का पता किसके द्वारा लगाया जा सकता है? यह आपको बताना है। एक वृक्ष की आयु का पता किसके द्वारा लगाया जा सकता है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा वार्षिक वलयों की गिनती करके। बी के साथ में आपका राइट आंसर चला जाएगा। चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर चार, हैरी पॉटर सीरीज की पुस्तकें किसने लिखी थी ये आपको बताना है। हैरी पॉटर सीरीज की पुस्तकें किसने लिखी थी? चार ऑप्शन आपके सामने है। मैं आपको तीन से चार सेकंड दे रहा हूं यहां पर। सभी बच्चे राइट कमेंट करेंगे।
तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जेके रोलिंग आपका राइट आंसर हो जाएगा। जेके रोलिंग आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर पांच, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी, यह आपको बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा राजा राम मोहन रॉय जी। राजा राम मोहन रॉय, सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते अगले सवाल पर। सवाल नंबर छह आपके सामने, मोस्ट इंपोर्टेंट सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को कौन नियुक्त करता है, यह आपको बताना है। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को कौन नियुक्त करता है? सभी बच्चे यहाँ पर फटाफट कमेंट करेंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर चला जाएगा। चलते अगले सवाल पर। सवाल नंबर सात, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है, यह आपको बताना है। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है, यह आपको बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 8848 मीटर। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर एट, साइमन कमीशन के विरोध में किसकी मृत्यु हो गई थी, यह आपको बताना है। साइमन कमीशन के विरोध में किसकी मृत्यु हो गई थी? चार ऑप्शन आपके सामने है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लाला लाजपत राय जी। ए के साथ में आपका राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों सभी इंपॉर्टेंट सवाल है सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, या आपकी तैयारी चल रही है यहाँ पर। सवाल नंबर नौ, करो या मरो का नारा किसने दिया था, यह आपको बताना है फटाफट कमेंट करके। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी जी। डी के साथ में आपका राइट आंसर चला जाएगा। चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर दस, भारत का रूर किस पठार को कहा जाता है? भारत का रूर किस पठार को कहा जाता है? छोटा नागपुर का पठार, मालवा का पठार, ढक्कन का पठार और धारवाड़ का पठार। तो दोस्तों सब, सभी बच्चे फटाफट कमेंट करेंगे। राइट आंसर हो जाएगा आपका छोटा नागपुर का पठार। ए के साथ में आपका राइट आंसर चला जाएगा। चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर इलेवन, लोकसभा की अधिकतम सीटें कितनी हैं? लोकसभा की अधिकतम सीटें कितनी हैं ये आपको बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पाँच सौ बावन आपका राइट आंसर हो जाएगा। बी के साथ में आपका राइट आंसर चला जाएगा। चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर बारह, अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज पाने वाले पहले भारतीय कौन थे ये आपको बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अमर्त्य सेन। बी के साथ में आपका राइट आंसर चला जाएगा। चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर तेरह, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? यह आपको बताना है। बंगाल का विभाजन कब हुआ था? चार ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट सभी बच्चे कमेंट करेंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पाँच। ए के साथ में आपका राइट आंसर चला जाएगा। चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर फोर्टीन, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? यह आपको बताना है। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ इकतीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। बी के साथ में आपका राइट आंसर चला जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर पंद्रह, भारत रत्न पुरस्कार को कब बंद कर दिया गया था? यह आपको बताना है कमेंट करके। भारत रत्न पुरस्कार को कब बंद कर दिया गया था? सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट। अगर दोस्तों आपको गणित और रीजनिंग की ट्रिक पढ़नी है तो हमारा चैनल गणित और रीजनिंग की ट्रिक के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। आपको गवर्नमेंट एग्जाम में जो भी ट्रिक आपको पढ़नी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
लाल कलर का बटन दबाकर चैनल का सब्सक्राइब कर लेंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा 1977। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते अगले सवाल पर। सवाल नंबर 16, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किस शासक ने की थी? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किस शासक ने की थी, ये आपको बताना है। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? धर्मपाल ने इसकी स्थापना की थी। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर चला जाएगा। चलते अगले सवाल पर। सवाल नंबर 17, the story of my experiment with truth, the story of my experiment with truth के लेखक कौन है, ये आपको बताना है। के लेखक कौन है ये आपको बताना है। The story of my experiment with truth पुस्तक के लेखक कौन है, ये आपको बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी जी। बी के साथ में आपका राइट आंसर चला जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल, क्योंकि दोस्तों बुक से भी आपके सवाल आते हैं सभी गवर्नमेंट एग्जाम में। चलते अगले सवाल पर। सवाल नंबर 18, जवाहर सागर बांध किस नदी पर स्थित है? जवाहर सागर बांध किस नदी पर स्थित है, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने, सभी बच्चे फटाफट कमेंट करके बताएंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा चंबल। चंबल नदी पर आपका जवाहर सागर बांध स्थित है। ये ए ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। चलते अगले सवाल पर। सवाल नंबर 19, हवा महल कहां पर स्थित है, ये आपको बताना है। हवा महल कहां पर स्थित है, ये आपको बताना है। सभी बच्चे कमेंट करेंगे। राइट आंसर हो जाएगा आपका जयपुर। ए के साथ में राइट आंसर आपका चला जाएगा। चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर 20 आपके सामने है, गौतम बुद्ध की मृत्यु कहां पर हुई थी, यह आपको बताना है। गौतम बुद्ध की मृत्यु कहां पर हुई थी, यह आपको बताना है। लुम्बिनी, कुशीनगर, सारनाथ या श्रावस्ती। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कुशीनगर आपका राइट आंसर चला जाएगा। बी के साथ में आपका राइट आंसर चला जाएगा। अगर आप लोगों के 15 से ज़्यादा सही है पंद्रह से ज़्यादा आपके करेक्ट हैं। प्लीज़ कमेंट करके बताएंगे और वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। और जो भी बच्चा नया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलते आगे। अगर दोस्तों आपको गणित और रीजनिंग ट्रिक से पढ़ना है तो हमारे चैनल पर आपको गणित और रीजनिंग की ट्रिक भी मिलेगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटे को दबा लेना, जिससे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। आपको इस वीडियो को देखने के बाद में आपको कमेंट करके ये बताना है आपके कितने करेक्ट हुए। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। इस वीडियो को आप इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, bye bye, take care.